Good morning, dear students. You are once again welcome in online video classes of Global Public School Betul. Today we are studying about the managing files and folder of chapter 6 subject computer. तो बच्चों इस चैप्टर में हम प्रमुखतः क्या पढ़ेंगे? Working with file and folder. Computer में फ़ाइल और फोल्डर के साथ हम कैसे कार्य करते हैं? Managing files and folders, file और फोल्डर को कैसे मैनेज करते हैं? Creating files and folder, file and folder कैसे बनाते हैं? How to delete file and folder, file और फोल्डर को कैसे डिलीट करते हैं? Renaming file and folder, file और फोल्डर का नाम कैसे चेंज करते हैं? एंड अबाउट अ शॉर्टकट। जैसा कि स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि Computer में यदि हम कोई भी जानकारी सुरक्षित करते हैं तो वह फाइल और फोल्डर के रूप में सुरक्षित होती है। एक फोल्डर में बहुत सारी फाइल्स को हम व्यवस्थित रूप से जमा के रख सकते हैं। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। तो till now we have study a lot about computer. अभी तक के हम Computer के बारे में बहुत पढ़ चुके हैं। In this chapter we will study about files and folder and also how to manage file and folder. इस अध्याय में हम यह पढ़ेंगे कि फाइल और फोल्डर क्या है और उन्हें कैसे मैनेज करते हैं। Just in a real life, जैसे कि हमारी रियल ज़िंदगी में, in a <clears throat> computer also the information is stored in file and this are kept in a cabinet better known as folder. जैसा कि हम हमारे ऑफिस में या कार्यालय में कोई भी जानकारी किसी फाइल में रखते हैं और उस फाइल को हम एक बड़े फोल्डर में रखते हैं, ठीक वैसे ही हम Computer में करते हैं। जैसे हम कैबिनेट को बेटर कैबिनेट को फोल्डर कहते हैं, जिस ठीक उसी तरीके से Folders इन विंडो टर्मिनोलॉजी, जैसे हम बहुत सारी फाइल्स को जैसे कैबिनेट में रखते हैं ऑफिस में, वैसे ही Computer में जहाँ फाइल्स को रखी जाती है उसे फोल्डर कहा जाता है। A file can hold the collection of records, image, documents, sound, animation, charts, movies, etcetera. Computer की फाइल में बहुत सी चीज़ें हो सकती है, जैसे कोई रिकॉर्ड हो सकता है, कोई फ़ोटो हो सकती है, कोई डॉक्यूमेंट, कोई साउंड, कोई एनिमेशन, कोई मूवी, कोई चार्ट, इस तरीके की चीज़ हो सकती है। In other word any information और data is stored in the form of files. अन्य शब्दों में कोई भी जानकारी और डाटा को फाइल के रूप में स्टोर किया जा सकता है। This files are identified by their unique naming convention, और इन फाइल्स को इनके यूनिक नेम के माध्यम से हम ढूंढ सकते हैं। Windows usually limits the file name up to 60 characters. यहाँ ध्यान देने योग्य बात है, नोट करें कि विंडो में जो फाइल का नाम होता है अधिकतम 260 कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं हो सकता। You can't use any of the following characters in a file name, जैसे question mark, greater than, less than, inverted commas. इस टाइप के जो मार्क्स हैं ये फाइल नाम बनाते समय हम इनका उपयोग नहीं कर सकते। File name extension is a set of character that helps Windows understand what kind of information is in a file. File name जब भी ख़त्म होता है तो उसके अंत में फाइल नेम के बाद एक डॉट लगा के तीन शब्द लिखे हुए होते हैं, तीन या चार कैरेक्टर लिखे होते हैं, वो एक्सटेंशन कहलाते हैं। और विशिष्ट एक्सटेंशन ये इंगित करते हैं कि वह फाइल किस प्रकार की है, वह Computer को फाइल ढूंढने में मदद करते हैं। File and what program should open it, और इससे क्या प्रोग्राम ओपन होगा। It is called extension because It appear at the end of the file name, क्योंकि यह फ़ाइल के अंत में दिखता है। Following a period the file name my life dot T X T, जैसे कि यदि कोई फाइल नेम है जिसका नाम है my life dot T X T, the extension is T X T dot. It tells window that is a text file that can be opened by program associated with the extension such as WordPad और नोटपैड। जैसे कि उदाहरण के लिए यदि कोई फाइल में टी एक्स टी एक्सटेंशन है तो यह कैरेक्टर फाइल होगी, यह वर्डपैड नोटपैड में ओपन होगी। फाइल, अब देखते हैं हम कि फाइल क्या है। A file is a collection of related information stored together. File एक ऐसी जानकारियों का संग्रह है जो एक साथ संग्रहित की जाती है। As we keep important papers in a life, जैसे हमारे दैनिक जीवन में हम इंपॉर्टेंट पेपर्स को रखते हैं, similarly any information in a computer is saved in the form of file. उसी प्रकार किसी भी जानकारी को Computer में फाइल के रूप में सेव करते हैं। Each file is given a file name. प्रत्येक फाइल को एक फाइल नेम दिया जाता है जिससे कि उसे आसानी से बाद में खोजा जा सके। Is saved in the form of file. Each file is given is a file name which help us to find the same file again in the future. Folder, अब हम देखते हैं Folders क्या है। जैसा कि आप यहाँ चित्र में देख रहे हैं, एक सूटकेस जैसा फोल्डर हमें दिखाई दे रहा है। As we keep all our files in a file cabinet, जैसे हम हमारी सारी फाइल्स को फाइल कैबिनेट में रखते हैं, similarly a computer folder is like a cabinet where we keep relevant file. जैसे उसी, उसी तरीके से Computer फोल्डर जो है एक कैबिनेट है जिसमें हम सारी फाइल रखते हैं। A folder can hold other folder as well. एक फोल्डर में कई अन्य फोल्डर भी आ सकते हैं। A folder can hold other folder as well. A folder within a folder is called sub folder. यदि किसी फोल्डर के अंदर कोई दूसरा फोल्डर है तो वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है सब फोल्डर। अब हम देखते हैं Computer में किसी भी फाइल या फोल्डर को हम कहाँ रख सकते हैं, और यह प्रक्रिया कहलाती है मैनेजिंग फाइल एंड फोल्डर। यह प्रक्रिया कहलाती है फाइल और फोल्डर को मैनेज करना। The data और information we stored on a disk is saved as a file. हम डिस्क में कोई भी जानकारी यदि सुरक्षित रखते हैं तो फाइल के रूप में सेव होती है। The data can be a program और ए सिंपल लेटर। डाटा कोई प्रोग्राम हो सकता है या कोई साधारण लेटर हो सकता है, और any other work we have done in the computer, या Computer में हमारा द्वारा कोई भी कार्य हो सकता है। We can store same kind of files on one place, और हम सेम प्रकार की फाइल को एक प्रक-, एक प्लेस पे स्टोर कर सकते हैं जिसे हम कहते हैं folder. Different types of file are different types of files are there for different software. प्रत्येक सॉफ्टवेयर के लिए अलग अलग प्रकार की फाइल होती है। So they are stored in different folder, उनको अलग अलग फोल्डर में स्टोर किया जाता है। We can compare a file with our notebooks of different subject. हम जैसे we can subject in one type of notebook we write all information of that type only but on different dates. This entries are our files. हम फाइल्स को हमारी नोटबुक से भी कंपेयर कर सकते हैं, जैसे कि हमारे अलग अलग विषय की नोटबुक्स होती है, उसी प्रकार से अलग अलग प्रकार की हम फाइल बना सकते हैं और उसमें हम जानकारी संधारित कर सकते हैं। Let us now discuss how to manage files and folder in window. आइए अब हम जानें कि विंडो में फाइल और फोल्डर को हम कैसे मैनेज करें। To create a new file, यदि हम कोई न्यू फाइल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या प्रक्रिया करनी होगी। <clears throat> The most common way to create a file by using any application software. Open M S Word. यदि हमें कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में कोई फाइल बनानी है तो उसके लिए सबसे कॉमन तरीका है जो है वो है यह है, open M S Word. It start with a blank page. यदि हम कोई ओपन एम एस वर्ड की कोई फाइल ओपन करते हैं तो यह खाली फाइल के रूप में ओपन होगी। <clears throat> Start typing text on the blank page, और उस ब्लैंक पेज पे हम टेक्स्ट को टाइप करेंगे। आफ्टर कंप्लीटिंग your work, हमारा कार्य समाप्ति के बाद save your work using file save option and type a file name in the dialog box. जैसे हमारा कार्य समाप्त होगा हम फाइल को सेव करेंगे और वहाँ पे हम डायलॉग बॉक्स में फाइल का नाम देंगे। This create your new file, इससे हमारी एक नई फाइल बनकर तैयार हो जाएगी। अब हम पढ़ेंगे सेविंग अ फाइल या फाइल को सुरक्षित करना, जैसे कि हम भविष्य में ओपन करके देख सकें। We can save a file in more than one location, हम एक से अधिक स्थानों पर भी फाइल को सेव कर सकते हैं। We can save it at any one place selecting save option from the file menu. File menu के सेव ऑप्शन से हम इसको सुरक्षित कर सकते हैं। We can also save it in different place using save as option menu from file menu. यदि हमको अन्य स्थानों पर भी फाइल को सेव करना है तो उसी नाम से, तो सेव एस ऑप्शन का उपयोग करके हम उसको सेव कर सकते हैं। To create a new folder, देखिए हमने बहुत सारी फाइल बना ली। यदि हम चाहते हैं कि विशिष्ट प्रकार की फाइलों को किसी एक फोल्डर में रखें ताकि हमें फोल्डर ओपन करने पर सारी फाइलें प्राप्त हो जाए, तो उसके लिए हमें फोल्डर बनाना सीखना होगा। तो देखिए फोल्डर कैसे बनाते हैं। Click the right mouse button one in the blank area of the desktop. हमारा जो डेस्कटॉप का खाली स्पेस है उसमें हम राइट माउस के राइट बटन को एक बार दबाएंगे। अब पुल डाउन मेनू अपेयर, तो एक हमें डायलॉग बॉक्स या मेनू दिखेगा। सिलेक्ट द न्यू ऑप्शन, जहाँ पे एक न्यू करके ऑप्शन दिखेगा उसको हमें क्लिक करना है। अ न्यू सब मेनू अपेयर, तो न्यू में जब हम क्लिक करेंगे तो उसके सब मेनू ओपन होंगे। क्लिक द फोल्डर ऑप्शन, तो वहाँ पे हमें एक फोल्डर दिखे, ऑप्शन दिखेगा। A new folder will be create and displayed on the desktop, तो एक नया फोल्डर क्रिएट होगा। Type the name of the folder at the cursor position and press the enter key. तो हमें एक फोल्डर पे क्लिक करके एंटर की दबाना है। A new folder is created. इस प्रकार से हमारा एक नवीन फोल्डर का निर्माण हो जाएगा। अब उस फोल्डर में हमें फाइल्स को रखना है, तो कैसे रखेंगे? To copy and paste a file या folder. Select the file or folder you want to copy. यदि हम किसी फाइल या फोल्डर को कॉपी करना चाह रहे हैं तो उसको हम एक बार सेलेक्ट कर लेंगे माउस की बटन से क्लिक करके, और हम या तो जैसे on edit menu click copy और by using keyboard press control plus C और click on the copy tools button. तीन प्रकार से हम उसे कॉपी कर सकते हैं कि कोई भी फाइल ओपन करके उसके एडिट मेनू में जाके कॉपी ऑप्शन पे सिलेक्ट करके, या फाइल सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस सी की बटन दबा के, या कॉपी टूल बटन से भी हम उस फाइल को कॉपी कर सकते हैं। Open the folder or disk where you want to paste the copy, और कोई भी डिस्क या फोल्डर जहाँ पे हमें उस फाइल को वापस कॉपी करना है, कॉपी करके सॉरी वहाँ पर वापस पेस्ट करना है, उसे हम ओपन करेंगे। On the edit menu click paste या प्रेस कंट्रोल प्लस we और click the paste tool button, और तीन प्रकार से हम उसे वहाँ पे पेस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ नोट करें, to select more than one file or folder or to copy, hold down the control key and the click the item you want to select. यदि हमें एक से अधिक फाइल या फोल्डर कॉपी करना है तो हमें कीबोर्ड से कंट्रोल की बटन दबा के रखनी होगी और जितने भी आइटम्स को हमें कॉपी करना है सबके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो वह सारे एक बार में सिलेक्ट हो जाएंगे। Then to move file or folder, file या फोल्डर को एक स्थान से दूसरे स्थान पे मूव करना। Select the file or folder you want to move, हमें किसी फाइल या फोल्डर जिसे मूव करना है उसको हम सिलेक्ट करेंगे। On the edit menu click cut from the keyboard, edit menu में जाएंगे और हम वहाँ से उसको कट की बटन दबाएंगे या फ्रॉम कीबोर्ड, कीबोर्ड से यदि हमें करना है तो कंट्रोल प्लस एक्स दबाएंगे या और click on the cut tool button, और कट टूल बटन से हम क्लिक करके भी उसको कट कर सकते हैं। अब कट करने से वो फाइल या फोल्डर वहाँ से हट जाएगा। Then हमें उसे अन्य जगह पे भेजना है तो open the file, open the folder where you want to paste the file or folder. हमें उस स्थान पे को ओपन करना है जहां हम इस फाइल या फोल्डर को पेस्ट करना चाह रहे हैं। On the edit menu click paste, edit menu में हम पेस्ट सिलेक्ट कर सकते हैं या प्रेस कर सकते हैं कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस we, या on the paste to paste tools button, paste tool के बटन भी दबा के हम वहाँ से उसे पेस्ट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं रिनेमिंग फाइल या फोल्डर। किसी फाइल या फोल्डर के नाम को हमें रिनेम करना है तो हम देखते हैं कैसे करेंगे। Select the file or folder you want to rename. यदि हमें कोई फाइल या फोल्डर सेलेक्ट करना है तो हम उसे रिनेम करना है तो हम उसे सिलेक्ट करेंगे। From the file menu click on the rename और प्रेस एफ टू फंक्शन की। दो तरीके से हम उसका नाम बदल सकते हैं। फाइल मेनू में जाकर रिनेम ऑप्शन को हम सिलेक्ट कर सकते हैं या फंक्शन की हमारे कीबोर्ड से एफ टू दबाएंगे तो हमें रिनेम का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। Type the new name and press the enter, और जैसे ही हम उस फाइल का नया नाम टाइप करके इंटर की बटन प्रेस करेंगे तो वह फाइल का नाम परिवर्तित होकर नया नाम हो जाएगा।